नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंग खर्ना उम्योपेथि क्लीनिक केस प्रोग्राम में आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे उस समस्या की जो हमारी नई पीड़ी में भारी रूप से पाई जा रही है आज कल के बच्चे एक तरफ तो कुछ बच्चे हैं जो तमाम टॉक्स हो, तमाम जो टीवी चैनल्स पर प्राइविट टीवी चैनल्स पर डांस सोज आते हैं उसमें बहुत ही बोल्डी डांस करते हैं और जवाब देते हैं लेकिन एक दूसरा पहलू भी ऐसे बच्चों का है, जो घरे में रहना पसंद करते हैं, किसी के बीछ जाना पसंद नहीं करते हैं। आज हम बात करेंगे आपको इन बच्चों में, इन बड़ों में इस समस्या को ठीक करने की, यानि सोशल फोबिया डिसॉर्डर, सोशल फोबिया डिसॉर्डर, यानि शाइनेस को खतम करने की, शर्माने की इस्तिती को खतम करने की, होमियोपैती में बहुत कारगर दवा हैं, जो आपके सोशल फोबिया डिसॉर्डर को खतम कर देंगी, और यह जो आपको समाज से जो है, वो एक डर लगता है, समाज के दूसरे से कहेंगे नहीं दूसरा आपके बारे में कैसे जानेगा और आप कहने में ही बात सर्माएंगे तो फिर आप आगे नहीं पड़ पाएंगे तो अपनी बात को कहिए वैसे हम इस वीडियो में आपसे अपनी बात कह रहे हैं वैसे आप भी अपनी बात जो भी आपके द disorder को खत्म करने की दस कारगर होमियोप्यतिक दवाय सोशल फोबिया disorder साथियों एक वह स्तिती होती है जब आपको समाज के बीच आने में anxiety यानि बेचैनी महसूस हो फियर यानि की डर महसूस हो embarrassment महसूस हो यानि असेश्टा आपको लगे आपको अपनी बेज़ती महसूस हो अगर यह स्तितियां आपके हैं तो यह ही social phobia disorder है जो आम तोर पे होता है इसमें व्यक्ति लोगों के बीच नहीं आना चाहता इसके symptoms आती हों symptoms इसके आदमी को समाज के बीच खड़े तो रहना चाहते हैं लेकिन समाज के बीच अपनी बात नहीं कहना चाहते हैं, यह ही symptom होता है, social phobia disorder का, साथियों, social phobia disorder के तमाम कारण होते हैं, जिसमें की सबसे important कारण होता है, आपके brain का structure, ब्रेन में एक structure होता है, ओमिक डूला, ओमिक डूला ही आपको जो crowd में fear होता है, उसके लिए responsible माना जाता है, दूसा कारण होता है, inherited response, कि आपका inherited यह चला आरायनुवांसिक तोर पे की जो है, एक सर्वाने वाली सिती पूरे परिवार में पूरा परिवारी शर्मीला है, और तीसरा आता है, environmental साथियों, जो environmental conditions होती है, वो आपके सारे हावभाव को effect करती है, और यह social phobia disorder, shyness भी उससे अलग नहीं है, लेकिन साथियों समस्या है तो उसका समधान भी है, हम आपको बताएंगे, आप में परिवर्तन लाने की 10 कारगर homeopathic दवाएं, वो परिवर्तन जो रखने के लिए आपके मांसिक उस्चिती को ठीक करने की 10 कारगर homeopathic दवाएं, लेकिन साथियों हैं बता दें, कोई भी दवा बिना कुसल्ची की सक्षे पूछ के ना लीजेगा, दवा और सिंटम homeopathic में वेक्टी टू वेक्टी, परसन टू परसन भिन होते हैं, चलते हैं साथियों बताते हैं उस सफर पे, जिसमें कि हम आपको बताएंगे, सोशल फोबिया डिसॉर्डर, शाइनेस को खतम करने की 10 कारगर homeopathic दवाएं, साथियों, नंबर एक दवा homeopathic में जो आपको सोशल फोबिया डिसॉर्डर को ठीक करने की है, शाइनेस को खतम करने की है, एमराग्रेशिया बहुत कारगर दवा है, जब इसका मरीज लोगों के बीच आना ही नहीं चाहता, वहां लोगों के बीच कोई भी काम नहीं कर सकता, उस इस्तिति को मरीज को ठीक करने की दवा एमराग्रेशिया है, आप एमराग्रेशिया 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 दवा लेकर, या अपना बच्चा जो की बहुत शाइनेस हो, जिसको बिल्कुल वो किसी कॉंसर्ट, किसी स्कूल के प्रोग्राम में पाठ ही ना लेता, उसे आप एमराग्रेशिया दे सकते हैं, यहाँ दवा उसको इस शाइनेस यानि सोचल फोबिया डिसार्डर को खतम कर और उसको बोल्ड और समास से लड़ने के लिए काबिल बनाएगी, एक साथियों स्टिती आती है सोचल फोबिया डिसार्डर में, कि आप आकलन ही करते रहते हैं, मतलब आपको पब्लिक के बीच में जाने का मन है, लेकिन आप आकलन इनालिसीस ही करते रहेंगे, कि मैं पड़ता है तो अगर यह स्थिति हो कि आप आकलन में ही समय खराब कर देते हैं और जंता के बीच न जा पाती हो आपको डल लगता हो तो उसको ठीक करने की हुए वोपेथी हैं बहुत कारगर दभा है आर्जेंटम नाइट्रिकम आप आर्जेंटम नाइट्रिकम थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं यहाँ दवा आपके सोसल फोबिया डिसार्टर को खतम करेगी आपके शाइनेस को खतम करेगी और आपको चुस्त बनाएगी और बहुत ज़्यादा सोचे भीना आप अपनी बात को सभा म जनता में लोगों में अपने लोगों में रिष्टेदारों में अपनी बात को रख पाएंगे फिर साथी में कंडिशन आती है दिमागी स्थिती कभी कभी कि मरीज जो सोसल फोबिया डिसार्टर का शाइनेस का मरीज होता है वो बड़ी मजबूती से स्टेश तक जाता है अ बड़ा अच्छा बोलूँगा लेकिन जब स्टेश पर जाता है तो कुछ नहीं बोल पाता है अगर यह स्टेश आती हो तो इसको ठीक करने की बहुत अच्छी दवा है ऐलुमिना ऐलुमिना दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार आप हरूस वेक्ति को दे सकते ह जिसके कबजियत रहती हो जो शर्माता हो अपने को अश्योर करता हो कि मैं स्टेश पहुचूंगा तो मैं परफाम करूंगा लेकिन स्टेश से बगएर परफाम करें लौट आ जयता हो अलुमिना के मरीज को सर्दी भी बहुत लगती है और उसको परिशानी भी बहुत होती है तो आपकी डगउस ऐलुमिना है अगर आप शर्माते हैं इस टेश पर पहुंशने के बाद जब तक नहीं पहुंशने जब तक जब सब ठीक रहता है लेकिन इस टेश पर चड़ गए तो शर्मा जाते है तो अगर आप लोगों के बीच में जाना पड़ता है तो आपको और आपको डर और घवरहाट होने लगे तो इसको ठीक करने के हुए उपयती में दवा एको नाइट ने प्लस है एको नाइट थार्टी दो दोगून दिन में तीन बार आप दे रीजिए आपकी दिल की धलकन भी सामान ने हो जाएगी आपका सोसल फोबिया भी खतम होगा आपकी शाइनेस भी खतम होगी और आप जनता के बीच जाके अपनी बात मजबूती से या लोगों बीच किसी भी अपने परिवार इस्तिदारों के बीच भी अपनी बात बिना शर्माए कह सकेंगे फिर साथियों दूसरी स्तिदी आती है कि कुछ लोग होते हैं जो पब्लिक के बीच में बोल नहीं सकते हैं जनता के बीच में अपनी बात नहीं बोल सकते हैं अगर पांसो पचास सो लोग हैं तो वो बोल नहीं पाएंगे अगर याए स्थिती हो साथि हो तो इसको ठीक करने के हो नो भीक हो पेटी हो बहुत कारगर दवा है सालीसिया आप सालीसिया थृती पावर में दो-दो-बून दिन में तीन बार 예ज त ini आप पबिक पब्लिक के बीच बोल नहीं पाते हैं, पब्लिक के बीच इस्पीच नहीं दे पाते हैं, पब्लिक के बीच अपनी बात को नहीं रख पाते हैं, तो आपकी दवा साइलीशिया है, आप साइलीशिया 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार देके, अपनी सोशल फोबिय के कुछ मरीज होते हैं जो अपने को किसी काबिल ही नहीं拘े तो अगर आपके और आपके की किसी काबिल नहीं है तो आप लोगों के बीच जाके क्या करेंगे तो उस विचार को खतम करने की और आपके social phobia disorder यानि shyness को खतम करने की बहुत कारगर दवा है lycopodium clevetum आप lycopodium 30 दो दो बून दिन में तीन बाल ले ले यहाँ दवा आपके social phobia disorder को खतम करेगी आपके मन की हीन भावना को खतम करेगी जिसके कारणा public के बीच नहीं जा पा रहे हैं आपका पेट खराब होगा पेट में बुरहाट होगी तो उसको सही करेगी अगर आपके चेरे पे जहाँ pigmentation होगा उसको सही करेगी अगर आपकी मर्दाना ताकत कम होगी उसको सही करेगी तो lycopodium इत्ती काम की दवा है एक बार इसको अगर आप अपने महीन भावना मैसूस करते हैं तो social phobia disorder के case में अवस्यने एक इस्तिती साथियों आती है कि जब बच्चा इत्ता शर्माने वाला होता है उसको social phobia disorder होता है कि वो क्लास में सब से पीचे बैटता है और छिपा हुआ बैटता है हो घबड़ाट में बैटते हो हर समय आपको डर बना रहता हो कि कहीं टीचर उठा ना दे तो अगर याइस्तिती हो तो इसको ठीक करने के हुम्योपैती में बहुत कारगर दबा है सल्फर आप सल्फर वनियम की तीन खुराग बच्चे को पच पच पिनिट के फासले पर दे दीजिए आप देखेंगे कि कुछ दिन बाद बच्चा सबसे आगे वाली रो में बैटने की जित करेगा और चाहेगा टीचर हमको उठाए मैं सतर बच्चों के बीच अपनी बात कहूं और तालियां बचे मैं हेड मानीटर बनू मानीटर बनू, हेड बाय बनू, हेड गल बनू तो सलफर एक मिरेकुलस दवा है ऐसे लोगों के लिए जो छिपे-छिपे किनारे सबसे आखरी सीट पर बैठते हैं और शर्माते रहते हैं कि कहीं उन्हें आगे बुला लिया जाए एक साथियों स्टिती आती है कि जब आप जनता के बीच आते हैं तो आपके दिमाग में खाली पन रहता है एक एम्टीनेस ओफ माइंड होने लगता है तो अगर यह स्टिती हो कि जब आप जनता के जाने से पहले सब भूल जाते हों जो आपको बोलना है जो आपको कहना है आप सब भूल जाते हों और माइंड में खाली पन सुना पन आ जाता हो तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दभा है जलसीमियम सर्पाइनम जलसीमियम 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार आप ले सकते हैं अगर आपके emptiness of mind है दिमाग में खाली पन महसूस हो रहा है जनता के बीच जाने में और आप नहीं जा पा रहे हैं तो इस तरह शर्माने को ठीक करने की दबाँ जलसीमियम है जलसीमियम का मरीज को dullness, dizziness, drowsiness, weakness रहती है उसको प्यार बिलकुल नहीं लगती और वहाँ जलसीमियम का बच्चा एक्जाम जाने से पहले सब कुछ भूल जाता है और कापी खाली छोड़ाता है तो इस तरह का जो emptiness of mind है यहां आपका social phobia disorder को इस तरह का ठीक होगा जलसीमियम से और आप confidently याद करके अपनी बात लोगों के बीच कह सकेंगे यह सातियों को दवाएं थी आपके मन की चाहट को दूर करने की आपको इस समास से लड़ने के लिए के बिबल बनाने की क्योंकि मैं फिर कहूंगा आप अपनी बात रखेंगे नहीं तो सामने वाले को राजी कैसे करेंगे अपनी बात पर चुप रहे के कैसे राजी करेंगे हम आप से कहें जैं मन में हसी है आप नहीं हस पाएंगे हम भी नहीं हस पाएंगे हसी तो तभी आएगी जब हम मुखोल के हसेंगे इसी तरह जब हम अपनी बात लोगों के बीच रखेंगे तभी तो हम अपनी बात समझा पाएंगे और हमें हक है अपनी बात समझाने का अपनी बात रखने का तो आप इस हक को लीजिए अपनी बात रखिए जो आपको symptom मिले इन दवाओं में से आप इस्तमाल करिए लेकिन डॉक्टर की सला से बिना डॉक्टर की सला और प्रिस्क्राइब कराए उसके प्रेस्क्रिप्शन पर कोई भी दवा इस्तमाल दा करिएगा अगर आपके मन में कोई query हो साथी हो तो आप notification पैनल में या YouTube में अपने query को लिख सकते हैं phone number हमारा नीचे WhatsApp दिया हुआ है आप लिख सकते हैं आपकी query का जवाब देने का मैं पुरा प्रियास करूँगा अगर साथी हो आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को like करिएगा, share करिएगा, आपने channel को subscribe करिएगा और बेल notification icon को क्लिक करके सबसे पहले सबसे नया वीडियो परात करते रहिएगा आपका साथ ही उती देर हमारे साथ रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद ये क्लिनिक कोशिश करता है कि जल्द ही आप अपनी बात लोगों के सामने मजबूती से रखें धन्यवाद बहुत नहीं है जग दूब कर दो दूंगे करेंजिता दो लुट है